Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के Daily Current Affairs की सीरीज में हम लोग देखेंगे 27 जनवरी 2024 के Current Affairs को। वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो के एंड में 26 जनवरी 2024 के Current Affairs का हम लोग रिवीजन करेंगे और ये Current Affairs आपका आने वाले सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। क्वेश्चन है पहला कि अमृत धरोहर क्षमता निर्माण योजना का उद्देश्य क्या है? आंसर है ऑप्शन सी, संपूर्ण देश के रामसर स्थलों की प्रकृति पर्यटन क्षमता का उपयोग कर स्थानीय समुदायों के लिए आजीविका के अवसरों में वृद्धि करना। केंद्र सरकार अमृत धरोहर क्षमता निर्माण योजना के तहत आर्द्रभूमि पर्यटन के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन की अगुवाई कर रही है। इस पहल की शुरुआत जून 2023 में की गई थी, जिसका उद्देश्य पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील आर्द्रभूमियों, विशेष रूप से ओडिशा की चिल्का झील तथा हरियाणा स्थित सुल्तानपुर पक्षी अभयारण्य जैसे रामसर स्थलों पर पर्यटन में परिवर्तन लाना है। इसका उद्देश्य संपूर्ण देश के रामसर स्थलों की प्रकृति पर्यटन क्षमता का उपयोग कर स्थानीय समुदायों के लिए आजीविका के अवसरों में वृद्धि करना है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार भारतीय शेयर बाजार विश्व का किस क्रम का सबसे बड़ा शेयर बाजार बन गया है? आंसर है ऑप्शन डी, चौथा। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार हाल ही में भारतीय शेयर बाजार हांगकांग को पीछे छोड़कर विश्व का चौथा सबसे बड़ा शेयर बाजार बन गया है। अमेरिका, चीन तथा जापान विश्व के शीर्ष शेयर बाजार में शामिल हैं। हाल ही में आयोजित वायुसेना का युद्धाभ्यास डेजर्ट नाइट में निम्नलिखित में से कौन सा देश शामिल है? आंसर है ऑप्शन सी, भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात। हाल ही में भारतीय वायुसेना ने फ्रांसीसी वायु और अंतरिक्ष बल और संयुक्त अरब अमीरात वायुसेना के साथ अभ्यास डेजर्ट नाइट में भाग लिया। अभ्यास डेजर्ट नाइट भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। यह अभ्यास अरब सागर के ऊपर हुआ, जिसमें भारतीय वायुसेना भारत में अपने अड्डे से संचालन कर रही थी। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर कितने लोगों को कीर्ति चक्र से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? आंसर है ऑप्शन ए, छह लोगों को। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर 80 सशस्त्र बलों के कर्मियों को वीरता पुरस्कारों की घोषणा की है, जिनमें 12 सैन्य कर्मियों को मरणोपरांत यह पुरस्कार दिए जाएंगे। इनमें 6 कीर्ति चक्र, 16 शौर्य चक्र, 53 सेना पदक, 1 नौसेना वीरता पदक और 4 वायुसेना वीरता पदक शामिल है। पद्म पुरस्कार 2024 कितने लोगों को दिए जाने की घोषणा की गई है?
आंसर है ऑप्शन डी 132 लोगों को। देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में पद्म पुरस्कार शामिल है। पद्म पुरस्कार तीन श्रेणियों, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री के रूप में प्रदान किए जाते हैं। यह पुरस्कार कला, सामाजिक कार्य, सार्वजनिक मामले, विज्ञान और इंजीनियरिंग, व्यापार और उद्योग, चिकित्सा, साहित्य और शिक्षा, खेल, सिविल सेवा इत्यादि जैसे विभिन्न विषयों या गतिविधियों के क्षेत्रों में दिए जाते हैं। वर्ष 2024 में 132 लोगों को पद्म पुरस्कार प्रदान करने की मंजूरी दी गई है। सूची में पाँच पद्म विभूषण, सत्रह पद्म भूषण और 110 पद्मश्री पुरस्कार शामिल हैं। पद्म पुरस्कार 2024 कितने महिलाओं को देने की घोषणा की गई है? आंसर है ऑप्शन सी, 30 महिलाओं को। पुरस्कार विजेताओं में से 30 महिलाएं भी हैं और सूची में विदेशी, एनआरआई, पीआईओ, ओसीआई श्रेणी में आठ व्यक्ति तथा नौ मरणोपरांत पुरस्कार विजेता भी शामिल हैं। बिहार के कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार 2024 दिया जाएगा? आंसर है ऑप्शन ए, छह व्यक्तियों को। बिहार के एक व्यक्ति को पद्म विभूषण, एक व्यक्ति को पद्म भूषण और चार व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार 2024 देने की घोषणा की गई है। बिहार के किस व्यक्ति को वर्ष 2024 का पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? आंसर है ऑप्शन बी, विंदेश्वरी पाठक को। बिहार के श्री विंदेश्वरी पाठक को मरणोपरांत सामाजिक कार्य हेतु वर्ष 2024 का पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। श्री चंदेश्वर चंद्रेश्वर प्रसाद ठाकुर को पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया तथा श्री अशोक कुमार विश्वास कला के क्षेत्र में, श्री सुरेंद्र किशोर ये साहित्य एवं शिक्षा पत्रकारिता में, श्री राम कुमार मल्लिक कला के क्षेत्र में और सुश्री शांति देवी पासवान एवं श्री शिवान शिवन पासवान, ये एकल रूप से नहीं दिया गया, इन दोनों को संयुक्त रूप से दिया गया है कला के क्षेत्र में। इन चार लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया, मतलब कि किया जाएगा। निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2024 का पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से सभी को। सुश्री वैजयंती माला बाली को, श्री एम वेंकैया नायडू को और श्री विंदेश्वरी पाठक को। वर्ष 2024 का पद्म विभूषण पुरस्कार कुल पांच लोगों को सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है। सुश्री वैजयंती माला बाली को, श्री एम वेंकैया नायडू, श्री बिंदेश्वरी पाठक, श्री कोनिडेला चिरंजीवी और सुश्री पद्म सुब्रमण्यम शामिल हैं इसमें। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर निम्नलिखित में से किस देश की तीस सदस्यों वाला मार्चिंग बैंड पहली बार परेड में शामिल हुआ?
आंसर है ऑप्शन सी, फ्रांस की। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर फ्रांस का तीस सदस्यों वाला मार्चिंग बैंड भी पहली बार परेड में शामिल हुआ। इस गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों थे। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह में कर्तव्य पथ पर किस नाम से एक विशेष प्रदर्शनी का आयोजन किया गया, जिसके तहत 18 राज्यों से लाई गई 1900 साड़ियां प्रदर्शित की गई? आंसर है ऑप्शन ए, अनंत सूत्र के नाम से। इस बार कर्तव्य पथ पर अनंत सूत्र नाम से एक विशेष प्रदर्शनी का आयोजन किया गया, जिसके तहत 18 राज्यों से लाई गई 1900 साड़ियां प्रदर्शित की गई। इन साड़ियों पर एक क्यूआर कोड लगाया गया था, जिसमें इसकी पूरी जानकारी दी गई थी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की पंचायती राज फाइनेंस वित्त रिपोर्ट वर्ष 2022-23 के अनुसार बिहार में औसतन कितने हजार रुपये प्रति पंचायत खर्च हुआ? आंसर है ऑप्शन सी, तिरसठ हजार रुपये प्रति पंचायत। 24 जनवरी को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने साल 2022-23 की पंचायती राज संस्थानों की वित्त रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक बिहार में औसतन तिरसठ हजार रुपये प्रति पंचायत खर्च हुए। देश की कुल दो लाख पचपन हजार छह सौ तेईस ग्राम पंचायतों को पंचानवे प्रतिशत से ज़्यादा राजस्व केंद्र और राज्य सरकारों से अनुदान के रूप में मिलता है। देश की पंचायतें अपने राजस्व का महज एक दशमलव एक प्रतिशत ही स्थानीय कर व अन्य शुल्क के जरिए जुटा पाती है। तो चलिए अब 26 जनवरी 2024 के Current Affairs का रिवीजन करते हैं। निम्नलिखित में से किस देश के साइमा वाजिद को विश्व स्वास्थ्य संगठन दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र की क्षेत्रीय निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा इसका बांग्लादेश के। कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो बिहार के। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये 24 जनवरी को मनाया जाता है। किसे हाल ही में साल 2023 के लिए आईसीसी महिला T twenty cricketer of the year चुना गया? तो हेले मैथ्यूज, जो कि वेस्ट इंडीज की है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 25 जनवरी को। 25 जनवरी को निम्नलिखित में से किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया? तो हिमाचल प्रदेश का। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2024 के मुख्य अतिथि कौन है? तो इमैनुअल मैक्रों। उन्नीसवां गुटनिरपेक्ष आंदोलन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये कंपाला में आयोजित किया गया था। हाल ही में कहाँ बयालीस दिवसीय महामंडल महोत्सव प्रारंभ हुआ? तो अयोध्या में हुआ।
हाल ही में किसे colonel C K Naidu life time achievement award 2024 से सम्मानित किया गया? तो रवि शास्त्री को। एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 निम्न में से किसे स्वर्ण पदक जीता? तो ये मानसिंह ने जीता। हाल ही में भारत ने किस देश को चालीस हजार लीटर रासायनिक सामग्री मैलाथियान की सहायता प्रदान किया है? तो अफगानिस्तान को। किस देश की सरकार ने 22 जनवरी को अयोध्या राम दिवस घोषित किया है? तो कनाडा की सरकार ने। तो ये थे आज के Current Affairs. आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो हमेशा की तरह लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।